सो ओके गाइस, जब भी मैं अपना whatsapp को ऑन करता हूँ और यहाँ पे लिखा आ रहा है your phone number is no longer register with whatsapp on this phone, this might be because you register it on other phone, और यहाँ पे लॉगिन और ये लर्न मोड का ऑप्शन मिल रहा है। तो गाइस क्या हुआ था कि कल मेरे साथ एक प्रॉब्लम हुआ था, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो कल से मेरे whatsapp पे कुछ पहले से ही नोटिस दिया जाता था और बाद में मुझे ये देखने को मिला कि you have been log out from using an unofficial app. तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम कल से हो रहा था, लेकिन मैंने यहाँ पे बार बार लॉगिन करने की ट्राई किया था, ठीक है। तो मैंने बहुत सारा यहाँ पे कोशिश किया था लॉगिन करने के लिए, लेकिन लॉगिन तो नहीं हुआ और यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी दिया था। तो मैंने जब भी डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक किया था यहाँ पे, तो सीधा आपको प्ले स्टोर पे ले जाता है कन्वर्ट करके, और आपको प्ले स्टोर से जो ऑफिशियल ऐप है उसको यूज़ करने के लिए बोल रहा है। इसका मतलब ये है, ठीक है। लेकिन मैंने क्या किया था कि मैं इसे ही ऑन करने के लिए बार-बार लॉगिन किया था, क्योंकि मुझे यही whatsapp यूज़ करना है, ठीक है। लेकिन लॉगिन करने की बहुत सारा कोशिश किया था, लेकिन लॉगिन करते करते ऐसा हो गया कि मेरा whatsapp में कुछ ऐसा प्रॉब्लम आ गया। यहाँ पे लिखा आ रहा था डाउनलोड का ऑप्शन भी चला गया और यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन था, लेकिन यहाँ पे बता रहा है कि ये जो लॉन्गर हो गया, मतलब मैंने बहुत बार ट्राई किया था और यहाँ पे बहुत कुछ बोल रहा है, लेकिन आपको ऐसा कुछ प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है क्या? आपने अगर शायद बहुत सारा ट्राई किया होगा और किसी किसी के whatsapp में भी ये भी प्रॉब्लम आ रहा है यहाँ पे you need the official whatsapp to log in. तो ऐसे कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलता है, बहुत सारा प्रॉब्लम देखने को मिलता है G B F M E O में। अगर जो भी यूज़ करते होगा आपको तुरंत आपको एक काम करना पड़ेगा, आपको प्ले स्टोर से ही वो जो whatsapp था सिंपल वगैरह, तो उसको आपको ऑन करना है, मतलब प्ले स्टोर में जाके इसको इंस्टॉल कर देना है और आपको इसे ओपन करके कुछ दिनों के लिए यूज़ करना है। अगर इसमें से कोई हल या मसला निकल के आ जाए तो आपको जल्दी बताया जाएगा, और आपको यहाँ पे अगर कोई अपडेट वगैरह दे देगा तो ये whatsapp F M whatsapp G B whatsapp में तो आपको तुरंत बताया जाएगा, आपको मिल जाएगा, ठीक है, और आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होगा। लेकिन मेरे क्या हो गया कि यहाँ पे जो भी समस्या हो रहा था वो तो हो ही गया, लेकिन मैं फ़िलहाल के लिए क्या कर रहा था, अभी फ़िलहाल के लिए ये जो नॉर्मल whatsapp है whatsapp प्ले स्टोर से लिया था, और ये ऑफिशियल है, ये जो यो whatsapp था नीचे ये अनऑफिशियल है, मतलब ये थर्ड पार्टी है, इसको हम लोग यूज़ कर नहीं पाएंगे कुछ दिनों के लिए। अब पता नहीं कितना दिन तक ऐसा होगा, लेकिन मैंने एक काम किया था, इसको बैकअप करके रख लिया था। अगर ये काम ना आए तो मैं जीबी या एफएम या तो कुछ और whatsapp यूज़ करूँगा, नॉर्मल whatsapp तो मुझे नहीं चाहिए, लेकिन मैंने यही चलाना है मुझे, इसलिए मैंने दो दिन तीन तीन दिन के लिए छोड़ दिया, देखता हूँ कोई मसला निकलता है या नहीं। और फिलहाल के लिए मैं ये सिंपल whatsapp यूज़ कर रहा हूँ। तो आपको प्ले स्टोर से जाके कुछ दिनों के लिए सिंपल whatsapp को यूज़ करना है, और जो आपका जो भी whatsapp यूज़ करते हो उसे डिलीट नहीं करना है। डिलीट कर दोगे तो पूरा का पूरा लॉस हो जाएगा डेटा वगैरह, ठीक है। तो फिलहाल के लिए कुछ दिनों के लिए आपका मोबाइल नंबर डाल के एक नॉर्मल whatsapp को यूज़ कीजिए। तो इन्फॉर्मेशन कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना आपका कमेंट में, और इस वीडियो को एक लाइक कर देना। Thank you so much, love you all, take care, bye bye.